नमस्कार दोस्तों, आसम कलेक्टिप्स में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे कि फिटकेरी के वे कौन से चमककारी कुपाये हैं जो रातो रात आपको करोपती बना सकते हैं या माता लक्षमी का आप पर आशिरवाद भरपूर प्राप्त होगा दोस्तों फिटकेरी का उप्योग ना किवल स्वास्त के लिए सही है बलकि आपकी कई समस्याओं का समधान भी हो सकता है अगर जो व्यक्ती हैं वो शेविंग करते हैं वे फिटकेरी का उप्योग एंटिसेप्टिक के रूप में करते हैं कि फिटकेरी खुन को जमने नहीं देता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिटकेरी में एंटिसेप्टिक गुन होने के बावजूद भी या बहुत ही जमककारिक इसका उप्योग होता है जी हाँ आपकी जीवन में आ रही परसानी को समाप्त करने के लिए आप फिटकिरी का उपयोग कर सकते हैं दोस्तों यदि आपके घर में बरकत नहीं है या आपका बिजनस नहीं चल रहा है तो आपको घर के में गेट पे काले कपने में फिटकिरी बांद कर टांग देना चाहिए इससे आप देखेंगे कि आपके घर में बरकत भी सुरू हो गई है और आपका बिजनस भी दिन दुनी रात चौगनी उन्नती होने लगी है दोस्तों यदि घर में लड़ाई जगड़े बहुत बढ़ गए हैं और घर में कलेश का बातावरन रहता है तो आपको दोस्तों उस वेक्ति के पलंग के नीचे एक गिलास में फिटकिरी के टुकड़े को रखना है और अगली सुबह उस जल को पीपल में डाल दे इससे आप देखेंगे कि घर में जो कलेश का बातावरन है वो कम होने लगता है दोस्तों सबसे महत्मून फिटकिरी का उपाई अगर आप धन प्राप्ति अगर चाहते हैं या माता लक्ष्मी का असिरवात चाहते हैं तो आपको फिटकिरी का ये उपाय तो जरूर ही करना चाहिए रोज रात को आपको फिटकिरी से अपने दाटों को साफ करें इससे आपको धन लाप जरूर होगा और माता लक्ष्मी का असिरवात भी प्राप्त होगा दोस्तों घर में अगर वास्तु दोस है तो फिटकिरी के पानी से पूछा अवश्य लगाएं इससे जो वास्तु दोस है वो आपका कुछ हज तक आपके घर में सकरात्मक उर्जा का प्रवा होगा और आपका वास्तु दोस्त भी दूर होगा और नकरात्म कुर्जा कम हो जाएगी तो दोस्तों आज का हमारे ये विश्य आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि इस तरह के वीडियो आप तक पहुंचते रहें धन्यवाद